आज मैं बनाने वाली हूँ सरसों का साग। मतलब बहुत आसानी से एकदम क्विक बनकर रेडी हो जाएगा। सर्दियों का मौसम शुरू होते ही सरसों का साग मार्केट में इजीली अवेलेबल होता है और इसे बनाना भी बहुत आसान है और इसमें ढेर सारे विटामिन और प्रोटीन होते हैं, कैल्शियम होता है जो हमारी हड्डियों के लिए फ़ायदेमंद होता है। इससे इम्यूनिटी भी बूस्ट होती है। तो सर्दियों के मौसम में इसे ज़रूर ज़रूर ट्राई करें और मैं आपको जिस तरह से बताने वाली हूँ, ये बहुत ही क्विक और आसान रेसिपी है। मतलब अगर आपको लगता होगा कि सरसों का साग बनाना बहुत मुश्किल है तो आज से ही आपको लगने लगेगा कि सरसों का साग बनाना बहुत ईजी है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। उससे पहले फ्रेंड, अगर आप नए हैं, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाइए, सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरी आने वाली सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। और अगर आपको मेरी रेसिपीज़, मेरी मेहनत, आइडियाज़ अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और हाँ, आपके फैमिली फ्रेंड में आपसे जुड़े हुए जितने भी लोग हैं उनके साथ मेरे वीडियो को शेयर करें। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने लिया है एक गड्डी सरसों का साग, तो ईजिली मार्केट में मिलने लगा है। बस हाँ, ये थोड़ा सा अभी महँगा है इस टाइम पर। तो मैंने क्या किया है, एक गड्डी सरसों का साग ले लिया है और इसके जो मोटे वाले जो टुकड़े हैं, यानी जो मोटा वाला हिस्सा है, इसे हमें यूज़ नहीं करना है, इसके डंठल को हम निकाल देंगे। तो इसे मैं कट कर लूँगी। उसके बाद इसे हम अच्छी तरह से पानी से वॉश कर लेंगे, क्योंकि इसमें डस्ट वगैरह, मिट्टी वगैरह बहुत ज़्यादा होती है। तो इस तरह से मैं आपको तोड़कर दिखाती हूँ। इसका एक हिस्सा, मतलब ये बहुत सॉफ्ट है, अगर आप चाहे तो इसके डंठल का यूज़ कर सकते हैं, पर मुझे डंठल का यूज़ नहीं करना है, मैं केवल इसके लीव्स का ही यूज़ करूँगी। तो ये देखिए, इस तरह से बहुत ही आसानी से ये डंठल से अलग हो गया है। डंठल बहुत सॉफ्ट है, तो मैंने इसे तोड़ लिया है और अच्छी तरह से तीन से चार पानी से वॉश कर लिया था, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा मिट्टी और डस्ट थी। इसे मैंने तोड़ के धो लिया है और अब मैं इसे कट कर लेती हूँ। तो आप चाहे बहुत ज़्यादा बारीक कट कर सकते हैं तो आप बारीक कट कर लीजिए, नहीं तो क्योंकि हम इसे बॉईल करने वाले हैं तो आप थोड़े से मोटे भी इसे कट कर सकते हैं। तो इस तरह से ये देखिए, मैंने चाकू की हेल्प से पूरा हमारा जो सरसों का साग है उसे कट कर लिया है। इसके बाद मैंने इसे बड़े से प्लेट में निकाल लिया है। अब मैंने लिया है एक देग या फिर आप हांडी भी बोल सकते हैं। तो मैं सरसों के साग को इसमें ही बनाने वाली हूँ। तो थोड़ा सा बड़ा बर्तन लीजिएगा आप। अभी तो ये फुल हो गया है, आपको लग रहा होगा ये पूरा भर गया है, पर ये थोड़ा सा गर्म होगा, हल्का सा बॉईल होगा तो ये कम हो जाएगा। ये जितना ज़्यादा दिख रहा है बनने के बाद एकदम कम हो जाता है।
तो इसके बाद मैंने इसमें लिए हैं पालक, कम से कम लगभग 100 ग्राम पालक होगी, जिसे मैंने अच्छे से पानी से वॉश कर लिया है और इसकी जो मोटे डंठल थे उसे हटा दिया है और पत्ती पत्तियों का यूज़ करना है हमें। इसके बाद मैंने लिया है मेथी। तो पालक को मैंने हमारे सरसों के साग के साथ ही रख दिया है क्योंकि हम एक साथ सारी चीज़ों को बॉईल करने वाले हैं। और इसके बाद मैंने मेथी को भी कट कर लिया है। मेथी मैंने 100 ग्राम ली है और इसकी जो डंठल है उनका यूज़ नहीं करना है, सिर्फ़ पत्तियों का ही यूज़ करना है। इसे भी मैंने सरसों के साग के साथ डाल दिया है सारी चीज़ें, क्योंकि हम इसमें ही सारी चीज़ों को बॉईल करेंगे। इसके बाद मैंने एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया था, जिसे मैंने मोटे मोटे टुकड़ों में कट कर लिया है और इसे मैं सरसों के साग के साथ डाल दूँगी। चार से पाँच हरी मिर्च ली है मैंने, थोड़ी सी तीखी है इसलिए मैंने चार पाँच ली है। अगर आप बहुत ज़्यादा तीखा खाएँ तो मिर्च को बढ़ा सकते हैं। इसके बाद मैंने दस से बारह लहसुन की कलियाँ ली हैं, जिसे मैंने मोटा कट कर लिया है। उसके बाद मैंने इसमें एक कप पानी डाल दिया है और अब मैं इसे गैस पर रख दूँगी, जिससे कि ये अच्छे से बॉयल होने लगेगा। तो इसे हमें लगभग 20 से 25 मिनट तक बॉईल करना है और ये देखिए मैंने इसे 5 मिनट तक लिड को लगा दिया था। पाँच मिनट के बाद ये काफ़ी कम हो गया है सरसों का साग, आप देख सकते हैं। इसके बाद मैं इसमें लीड लगा दूँगी और इसे आराम से 20 से 25 मिनट तक बढ़िया से बॉयल होने दूँगी। तो मैंने लीड को लगा दिया है और ये देखिए 20 से 25 मिनट हो गए हैं और हमारा जो साग है पूरी तरह से बॉयल हो गया है, कुक हो गया है और एकदम सॉफ्ट हो गया है। ये देखिए, आप चाहे तो इसे कुकर में भी दो से तीन विसल आने तक इसे कुक कर लें। मैं इसे हंडी में ही बनाने वाली हूँ। अगर आपके पास मिट्टी का बर्तन है तो आप उसमें भी बनाइए, उसमें भी इसकी खुशबू बहुत अच्छी आती है। तो इसे हमें अच्छी तरह से घोंटना है। अगर आपके पास आ, सरसों का साग घोंटने वाला मशीन है तो आप उससे घोंट सकते हैं। मैं इसे स्पून की हेल्प से ही ऐसे ही घोंट लूँगी। ये देखिए एकदम मैंने पूरा जो भी हमारी भाजी है, यानी जो सरसों का साग है, पूरी तरह से घोंट लिया है मैंने चम्मच की हेल्प से। आपने देखा होगा कि मैंने किस तरह से इसे एकदम स्मूथ बना लिया है। अगर आपको लगता है कि इस तरह से आप नहीं कर पा रहे हैं तो एक सिंपल ही ट्रिक मैं बताती हूँ। स्पेशली मैं कभी कभी ऐसा करती हूँ, जो मिक्सिंग जार होता है उसमें डाल के पल्स पर लगभग एक से दो बार इसे चलाती हूँ और सिंपली हमारे जो सरसों का साग है वो इस तरह से बढ़िया से महीन हो जाता है, बारीक जैसा हमें चाहिए होता है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ बेसन। लगभग दो छोटे चम्मच मैंने बेसन डाल दिया है। सरसों के साग की सबसे स्पेशल चीज़ होती है बेसन और इसे हमें कंटिन्यूसली ऐसे ही मिक्स करते जाना है। गैस की फ्लेम मैंने ऑन ही रखी हुई है और इस तरह से मतलब इसमें लम्स नहीं आने चाहिए, नहीं तो बेसन की जो लम्स आ जाते हैं ना वो खाने में हमें बहुत बेकार लगेंगे। इसलिए मैं इसे कंटिन्यूसली स्पून से मिक्स करती गई हूँ। और ये देखिए इसका टेक्सचर आप देख सकते हैं कि सरसों का साग कैसा हो गया है। बस अब हमें गैस की फ्लेम को ऑफ कर देना है और अब मैं बनाने वाली हूँ इसके लिए तड़का। तो मैंने एक बड़ा सा पैन ले लिया है जिसमें मैंने लगभग दो बड़े चम्मच सरसों का तेल डाला है।
अब ऑयल को अच्छी तरह से गर्म कर लेना है, जिससे इसका स्मोक जो भी है इसमें जो थोड़ी सी स्मेल होती है हार्ड, वो निकल जाती है। इसके बाद मैंने इसमें डाली है दो साबुत लाल मिर्च, दो टुकड़ों में कट करके हींग डाल दी है, आधी छोटी चम्मच से भी कम, यानी कि एक से दो पिंच लगभग, और 10 से 12 लहसुन की कलियाँ जिसे मैंने बारीक चॉप कर लिया था, उसे भी मैंने ऑयल में अच्छे से सौटे कर लिया है। ऑयल में बढ़िया से हाँ, यानी कि हल्का गोल्डन ब्राउन कर लिया है। उसके बाद मैंने दो बड़े साइज़ की प्याज ली थी। अच्छा प्याज मैं थोड़ी सी ज़्यादा यूज़ कर रही हूँ, आप चाहे तो थोड़े से कम प्याज का भी यूज़ कर सकते हैं। आप स्लाइस में भी प्याज को कट कर सकते हैं। दो हरी मिर्च को मैंने तीखा करने के लिए इसमें बारीक कट करके डाल दी है और अच्छे से मिक्स कर लिया है। प्याज हमारी हल्की सी गोल्डन ब्राउन हो गई है। इसके बाद मैं इसमें सूखे मसाले डाल रही हूँ। तो मैंने एक बड़ा चम्मच भर के इसमें देगी लाल मिर्च डाली है, आधा छोटा चम्मच से कम हल्दी पाउडर, और इसे हम प्याज के साथ में भून लेंगे। तो ये देखिए हमारा जो मसाला है बढ़िया से भून गया है। इसके बाद हम इसमें हमारा सरसों का साग डाल देंगे। आप चाहे तो सरसों के साग को एक दिन पहले भी बनाकर इस तरह से घोंट कर रख सकते हैं, ये खराब नहीं होता है। आप इसे एक दो दिन तक स्टोर भी कर सकते हैं और जब भी आपको इसे खाना है आप इसमें तड़का लगाइए, फ्राई कीजिए और आप इसे खा सकते हैं। तो फ्रेंड, मैंने इसे सुबह ही बनाया था, मैंने इसे एक दिन पहले नहीं बनाया है, मैंने इसे फ्रेश ही बनाया हुआ है। तो मैंने इसे मिक्स कर दिया है सरसों के साग को मसाले में और नमक डाल दिया है टेस्ट के अकॉर्डिंग, या फिर एक छोटा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा, और मैं इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। अब हमने इसमें बेसन डाला है तो इसका जो कच्चा टेस्ट है बेसन का वो थोड़ा सा कच्चा रह जाएगा, इसलिए हमें इसे अच्छी तरह से मिक्स करना है, यानी कि हमें मसाले में मिक्स करने के बाद इसे 10 से 12 मिनट तक कुक करना है। और ये देखिए 10 से 12 मिनट के बाद हमारा जो सरसों का साग है वो रेडी हो गया है। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है इसमें। अब मैं बनाने वाली हूँ lahsun ki chutney. तो मैंने लिए हैं लगभग 15 से 20 लहसुन की कलियाँ, या फिर आप दो गट्टी लहसुन भी बोल सकते हैं। इन्हें मैंने छील लिया है। अब आप बोल रहे होंगे अनामिका अभी तो लहसुन बहुत महँगा है, तो ये टोटली ऑप्शनल है। मुझे lahsun ki chutney स्पेशली बहुत पसंद है सर्दियों के मौसम में, तो मैं इसलिए बना रही हूँ। तो मैंने सारे लहसुन को मोटा दरदरा कूट लिया है और एक प्लेट में निकाल लिया है, जिसमें मैंने एक बड़ा चम्मच देगी लाल मिर्च डाली है, आधा छोटा चम्मच से कम हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच आमचूर पाउडर और आधा छोटा चम्मच नमक डाला है और थोड़ा सा पानी डाल के इसे मिक्स कर लिया है। अब इसमें लगाते हैं तड़का। तो आप चाहे तो इसमें विनेगर का यूज़ कर सकते हैं अगर आप स्टोर करना चाहते हैं। वैसे आप इस तरह से इसे बना के लगभग दो से तीन दिन तक आराम से खा सकते हैं। तो मैंने एक पैन ले लिया है जिसमें मैंने सरसों का तेल डाला है, जीरा, हींग और राई डाल दी है और राई हमारी अच्छे से तड़क गई है। इसके बाद में इसमें हमारा जो लहसुन का मिक्सचर है वो इसमें डाल देंगे।
ये देखिए तो मैंने इसे इसमें डाल दिया है और इसे कंटिन्यूसली हम मिक्स करते जाएँगे। आप चाहे थोड़ा सा पानी यूज़ कर सकते हैं। अब विनेगर आपकी चॉइस है, आप डालना चाहते हैं। अगर आप स्टोर करना चाहते हैं लगभग एक महीने, दो महीने के लिए तो आप इसे एयर टाइट बॉक्स में भर के रखें और विनेगर का यूज़ करें। तो हमारी जो चटनी है लहसुन की, वो रेडी हो चुकी है और अब मैं बनाने वाली हूँ मक्के की रोटी, यानी कि पंजाब का फ़ेमस डिश मैं बनाने वाली हूँ। मतलब सरसों के साग के साथ अगर मक्के की रोटी नहीं है तो फिर तो कोई मतलब ही नहीं बनता है सरसों के साग का। तो मैंने ले लिया है एक बड़ा सा पैन, जिसमें मैंने डाला है एक कप पानी, नमक और उसके बाद मैंने इसमें चिली फ्लेक्स डाले हैं। मैं थोड़े से मसालेदार मक्के की रोटी बना रही हूँ। तो मैंने बारीक कटा हुआ धनिया डाल दिया है और उसके बाद मैंने कसूरी मेथी और हमारा पानी अच्छे से बॉयल होने लगा है। गैस की फ्लेम को मैंने ऑफ़ कर दिया है। इसके बाद हमें पानी को बॉयल नहीं करना है। अच्छा जो मेज़रमेंट है उसे आप अच्छे से ध्यान रखिएगा, नहीं तो हमारा जो आटा है मक्के का वो गीला हो जाएगा और रोटी बनाने में हमें बहुत दिक्कत होगी। तो मैंने एक कप मक्के का आटा लिया है और दो कप सॉरी मैंने दो कप मक्के का आटा लिया है और एक कप पानी का यूज़ किया है और इसे मैंने मिक्स कर दिया है बस ऐसे ही और लीड को लगा दूँगी पाँच सात मिनट के लिए। और पाँच सात मिनट के बाद ये देखिए आप, आटा हमारा बढ़िया से सॉफ्ट हो गया है और हम इसे थोड़ा थोड़ा पानी डाल के बढ़िया सा गूंथ लेंगे। तो अभी भी आपको पानी हल्का सा गुनगुना ही चाहिए। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसे रोटी के डो जैसे बनाकर रेडी कर लेंगे हम। ये देखिए तो मैंने हल्के से गुनगुने पानी का ही यूज़ किया है और हमारा जो डो है वो रेडी हो गया है और अब मैं इसके छोटे छोटे से पेड़े कट कर लेती हूँ, यानी कि जितनी बड़ी, छोटी, मोटी, पतली रोटी आपको बनानी है उतना बड़ा आप पेड़ा इसमें से कट कर लें। तो ये देखिए, एक पेड़ा मैंने कट कर लिया है, इसे हाथों से बढ़िया से मैंने रोल कर लिया है इस तरह से। अब मैं इसमें सूखा आटा डस्ट कर लूँगी, तो आटा भी मैं मक्के का ही ले रही हूँ, आप चाहे तो नॉर्मल गेहूँ के आटे का भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने इसे अच्छी तरह से आटा डस्ट कर लिया है सूखा वाला। आप चाहे तो एक पॉलीथीन जो होता है प्लास्टिक, उसमें भी इसे बेल सकते हैं, जैसे आपको अच्छा लगे, जैसा आप लाइक करें उस तरह से आप रोटी इसकी बेल कर रेडी कर सकते हैं। तो मैंने एक रोटी बेल ली है और अब मैं इसे गोल के लिए एक बड़ा सा बोल है मेरे पास, उससे मैं कट कर लूँगी। एज अ चॉइस है ये आपकी, अगर आप ऐसे ही रोटी रखना चाहते हैं तो आप ऐसे भी रख सकते हैं, पर ये लुकिंग वाइज अच्छी लगती है, एकदम गोल सेब आएगा इसका। इस तरह से मैंने इसे बोल से कट कर लिया है। तो फ्रेंड, इसी तरह से हमारी सारी रोटियाँ मैं बनाकर रेडी कर लूँगी। एक रोटी मैंने बना ली है, पतली आप देख सकते हैं कितनी मोटी पतली मैंने रखी हुई है, मतलब सिंपली जैसे हम नॉर्मल रोटी बनाते हैं बिल्कुल उसी तरह से मैंने इसे बनाया है और अब इसे सेक लेंगे हम। तो ये देखिए, मैंने पैन गर्म कर लिया है पहले ही और रोटी को इसमें डाल दिया है और एक साइड से हमारी रोटी सिक गई है और इस तरह से स्पाइडर की हेल्प से मैं इसे सेक लूँगी। वैसे होटल और रेस्टोरेंट में जब जाते हैं ना तो वो इसी तरह से रोटी को सेकते हैं, तो मैं भी ऐसा ट्राई कर रही थी। वैसे ये सिक बहुत अच्छी गई थी, ये देखो आप कितना बढ़िया इसमें चित्ती आई है, एकदम बढ़िया से सिक गई है।
तो ये मैंने एज अ ट्राई किया था, अगर आपको लगता है तो आप भी इस तरह से ट्राई करें। और इसी तरह से मैंने सारी हमारी रोटियाँ हैं बनाकर रेडी कर ली है और अब कर लेते हैं इसकी बढ़िया सी सुपर हेल्दी सुपर टेस्टी सी प्लेटिंग। तो मैंने ले ली है एक बढ़िया सी स्टील की प्लेट जिसमें मैंने रख लिया है lahsun ki chutney. उसके बाद सरसों का साग और सरसों के साग की स्पेशली यानी कि उसकी जान मैंने इसमें रख लिया है बटर। आप चाहे तो देसी घी डाल सकते हैं। मुझे बटर बहुत पसंद है इसलिए मैंने बटर रख दिया है। और उसके बाद मैंने आंवले और मिर्च का जो अचार बनाकर रेडी किया था उसे भी प्लेट में रख लिया है। अगर आप आंवले और मिर्च का अचार देखना चाहते हैं इसकी वीडियो तो मैं लिंक आपको कमेंट बॉक्स में डाल दूँगी, आप उसे क्लिक करके मेरा वीडियो देख सकते हैं। तो फ्रेंड मैंने कर ली इसकी बढ़िया सी प्लेटिंग, मतलब मेरे तो मुंह में इतना पानी आ रहा है कि मैं बस इसे कंट्रोल ही नहीं कर सकती हूँ। तो फ्रेंड जल्दी जल्दी से जाइए, आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ज़रूर ट्राई कीजिए। और अगर आपको मेरी रेसिपीज़, मेरी मेहनत अच्छी लगते हैं तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए और हाँ, बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे मेरी आने वाली सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, देखते रहिए मुझे यानी कि मेरे चैनल cooking with confidence को। मिलते हैं एक नए आइडिया के साथ में नई वीडियो में। तब तक के लिए मुझे सपोर्ट जरूर करते जाइए। और हाँ, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो आपके फैमिली फ्रेंड में जुड़े हुए जितने भी लोग हैं सबके साथ मेरे वीडियो को शेयर जरूर किया कीजिए। मैं आपके लिए इतनी मेहनत करती हूँ, उसके लिए आपका एक लाइक एक सब्सक्राइब तो बनता ही है। So take care, bye bye.